Hi, hello everyone, welcome in my class. Hello my kids, कैसे हो आप सब? आई होप कि बहुत अच्छे होगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू किए हुए होगे और रिवीजन भी बहुत अच्छे से कर रहे होगे। ठीक है, तो हम अपना ये चैप्टर स्टडी कर रहे थे Body Fluids and Circulation, जिसमें हम लोगों ने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को स्टडी कर लिया है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम या फिर ईसीजी। ठीक है, तो यहाँ पर अपन यहाँ आज बात करने वाले हैं ईसीजी की। ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है, कार्डियो मतलब heart से रिलेटेड है और यहाँ पर बात होने वाली है इलेक्ट्रिकल चेंजेस की, समझ पा रहे हो? तो ईसीजी बेसिकली क्या है? एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। क्या है? ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। और ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किसको रिप्रेजेंट करेगा? तो एक कार्डियक साइकिल के दौरान हमारे heart में जो भी इलेक्ट्रिकल चेंजेस होते हैं उन सभी को रिप्रेजेंट करता है एक ईसीजी। समझ पा रहे हैं? कार्डियक साइकिल क्या है? एक बार heart की बीटिंग, ठीक है, जो अपन ने पढ़ा था पिछले क्लास में कि 0.8 सेकेंड में कौन-कौन सी चीज़ें हुई। एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किए, वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट किए और ज्वाइंट क्या हुआ, डायस्टोल हुआ, दोनों चीज़ें रिलैक्स हुई। समझ पा रहे हो? तो वो जितने भी इवेंट्स थे 0.8 सेकेंड के, उसको कह दिया कार्डियक साइकिल। लेकिन अगर यहाँ पर बात करें कि उस एक कार्डियक साइकिल में कौन-कौन से इलेक्ट्रिकल चेंजेस हुए, उसको एक ग्राफ के रूप में तैयार करना और उसमें वेरियस पीक्स आती हैं जिनको हम वेव्स कहते हैं, समझ पा रहे हैं, उसको क्या बोलते हैं, ईसीजी बोल देते हैं। समझ पा रहे हो? तो यहाँ पर एक चीज़ बेटा हमने पढ़ी थी जो कि एक मस्कुलर टिश्यू था, जो क्या था, एसए नोड। ठीक है, क्या पढ़ा, एसए नोड पढ़ा। और हमने कहा कि ये क्या करता है, अपने आप ही इम्पल्सेस जनरेट करता है। ठीक है, और वो इम्पल्स कैसी थी, इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस। समझ पा रहे हो इतना? तो एक कार्डियक साइकिल में जब एसए नोड एक्साइटेड होकर के इम्पल्स जनरेट करेगा, वो इम्पल्स पूरे heart में होकर के गुजरेगा, तो होंगे इलेक्ट्रिकल चेंजेस और उसको एक हम ग्राफ पे निकाल लेंगे जिसको क्या कह देंगे, ईसीजी। ठीक है, तो बेसिकली बेटा ईसीजी क्या है, it is a graphical representation. ठीक है, it is a graphical representation. और ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किसका है बेटा, रिप्रेजेंटेशन किसका? ऑफ इलेक्ट्रिकल चेंजेस, ठीक है, इलेक्ट्रिकल चेंजेस। और इलेक्ट्रिकल चेंजेस किसके? इन द heart, heart में होने वाले electrical changes during a cardiac cycle, during a cardiac cycle. ठीक है बेटा, इतना समझ पा रहे हो? यहाँ पर हमने बात की कि ईसीजी क्या है, तो बेसिकली ईसीजी एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। अब यहाँ पर अपन ध्यान देंगे, ठीक है, यहाँ पर हम लोगों ने पढ़ा फोर चैम्बर्ड heart, तो ये बनाया हमने फोर चैम्बर, एट्रिया और वेंट्रिकल, समझ पा रहे हो? और यहाँ पर हम वेव्स बनाने वाले हैं किसकी? ईसीजी की, ठीक है, ईसीजी की वेव्स बनाएंगे। तो सुनो, जब हमने 0.8 सेकेंड की कार्डियक साइकिल को स्टडी किया तो वहाँ पर उसको तीन पोर्शन में डिवाइड किया था ना, 0.1, 0.3 और फिर 0.4, समझ पा रहे हो? तो सबसे पहले क्या हुआ था बेटा, 0.1 सेकेंड में एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन, क्या हुआ था? एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन। और एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करके बेटा कहाँ पर blood pump करना है? वेंट्रिकल्स में, और वो भी कितना? सिर्फ 30%, बाकी का 70% तो इनडायरेक्टली ही फिल हो गया, ठीक है। तो क्या यहाँ पर इलेक्ट्रिक करंट ज़्यादा होने की ज़रूरत कि बहुत पावरफुली कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा वेंट्रिकल में पंप करने के लिए? नहीं, ठीक है। तो यहाँ से अपन चले, यहाँ से चले तो जैसे कि हमने कहा कि ईसीजी एक मेजरमेंट है इलेक्ट्रिकल करंट को मेज़र करने का, समझ पा रहे हो? तो एक छोटा सा वेव आएगा, यानी कि छोटा सा वेव, क्योंकि वेंट्रिकल्स तो पास में ही है, छोटा सा वेव आया यानी कि इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिकल करंट क्या है वो ज़्यादा उतना स्ट्रांग नहीं है। छोटा सा वेव आया और blood कहाँ पहुँच गया, कहाँ पहुँच गया? वेंट्रिकल्स में, ठीक है। तो यहाँ पर ये वेव छोटा आएगा, ठीक है, और इस वेव को क्या कह देंगे? P wave. क्या कह देंगे बेटा? पी वेव बोल देंगे, ठीक है। फिर बारी आई वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्ट करने की, किसकी बारी आई? वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्ट करने की। तो अब यहाँ पर बेटा ध्यान दो, ऐसे नोड से इम्पल्स निकल करके एवी नोड के थ्रू होते हुए बंडल ऑफ हिस को क्रॉस करते हुए पूरे पुरकिंजे फाइबर्स की हेल्प से पूरे वेंट्रिकल्स में फैल चुकी है इलेक्ट्रिकल इम्पल्स। अब पुरकिंजे फाइबर्स पूरे वेंट्रिकल्स को घेरे हुए हैं और एकदम से स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होगा, समझ पा रहे हो? एकदम से क्या होगा? Strong contraction. तो देखो ये पीक थोड़ा सा इस तरह डाउनवर्ड गया और जब हुआ एकदम से स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन तो ये पीक यहाँ चला जाता है बेटा, ये पीक यहाँ चला जाता है, समझ पा रहे हो। तो ये जो बड़ा सा पीक आया, जो बड़ी सी वेव आई, ये किसकी वजह से आई? डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल्स, समझ पा रहे हो। फिर इसके बाद एक छोटी सी वेव और आती है जिसको कहते हैं बेटा टी वेव। क्या कहते हैं? टी वेव, ठीक है। इसको बोलते हैं P wave. This is small small Q R S, ठीक है, ये हो गई क्यू आर और एस। तो देखो एक छोटी सी वेव नीचे की तरफ जा रही है, बिल्कुल छोटी सी, फिर एकदम से ऊपर की तरफ जा रही है आर, फिर वापस एक छोटी सी एस। तो तीन वेव्स का एक कॉम्प्लेक्स है ना बेटा, इस वजह से कह देते हैं क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स। क्या कह देते हैं? Q R S complex. और फिर ये दूसरी वेव आती है कब? जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स हो रहे होते हैं। आया समझ में? तो अब तुम्हारा एक क्वेश्चन और हो सकता है कि जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हुए तो वेव आई, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हुए तो भी वेव आई, जब वेंट्रिकल रिलैक्स हुए तब भी वेव आई, तो जब एट्रिया रिलैक्स हुए तो वेव क्यों नहीं आई? तो बेटा ध्यान से सुनो, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहे थे तभी एट्रिया रिलैक्स कर रहे थे, और एट्रिया की वेव छोटी, तो क्या इतने बड़े इंसान के आगे छोटा इंसान दिखाई देगा? नहीं दिखाई देगा। इसीलिए यहाँ पर एट्रिया के रिलैक्सेशन की वेव हमें दिखाई नहीं देती है। आया समझ में? और यहाँ पर ये वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन, समझ पा रहे हो? तो ये हो गई अपन की टी वेव, ये है Q R S complex, Q R S complex, जिसमें ये है आर, क्यू और एस। इसी को कहते हैं बेटा ई सी जी, इलेक्ट्रिकल करंट का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। समझ पा रहे हो? और यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स के नंबर होंगे वो हमेशा हार्ट बीट के बराबर होंगे, क्योंकि हार्ट बीट अपन कब नापते हैं? जैसे ही वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया और हार्ट ने किया दुक दुक, एक लब और दूसरा डब, क्या कह दिया? एक बार हार्ट ने बीट किया। तो अगर क्वेश्चन होता है कि हार्ट बीट को हम का कैसे नाप सकते हैं, तो by the counting of Q R S complex. समझ पा रहे हो? एक, एक पर्सन के ईसीजी में number of Q R S complex एक मिनट में कितने आ रहे हैं, तो हम वहाँ से ये मेजर कर सकते हैं कि उस पर्सन की हार्ट बीट क्या रही होगी। समझ पा रहे हो?
अब यहाँ पर एक पॉइंट बेटा ध्यान से देखो कि जब अपन बीमार थे, अपन को दर्द हुआ, तो अपन ने सोचा कि हम चलेंगे ईसीजी कराने। तो वहाँ डॉक्टर साहब थे जिन्होंने सोचा कि अब इस पर्टिकुलर पर्सन का ईसीजी करने का समय आ गया है, ठीक है। तो ये अपन है, ये है हमारे हाथ और ये है पैर। और क्या कहा कि जब फिजियोलॉजी स्टडी करेंगे तो हमेशा दूसरे की बॉडी पर, ठीक है, हमेशा दूसरे की बॉडी पर। तो वो क्या करते हैं, एक इलेक्ट्रोड लेफ्ट रिस्ट पर लगाएंगे, एक इलेक्ट्रोड यहाँ लगाएंगे राइट रिस्ट पर और एक लेफ्ट वाले लेग पे लगाएंगे, ठीक है। और इस तरीके से एक ट्रायंगल क्रिएट करते हैं और इसी ट्रायंगल की हेल्प से क्या रिकॉर्ड करते हैं, इस ईसीजी को। ये कर दिया, ट्रायंगल बना लिया। अब फिर स्टार्ट करते हैं ईसीजी और बैठ जाते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर देखने कि क्या हो रहा है। समझ पा रहे हो? तो ये किसके बारे में हुआ कि ईसीजी को करने के लिए एक्चुअल में क्या किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से अपन को क्या किया, डॉक्टर ने ईसीजी परफॉर्म किया हमारे ऊपर। आया समझ में इतना? ठीक है। तो ये हुआ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। अब यहाँ पर वेव्स की बात करो, सबसे पहली वेव बेटा कौन सी आई? P wave. कौन सी आई? P wave. तो सबसे पहली वेव कौन सी आई बेटा? P wave. और हमने क्या कहा कि जो पी वेव है वो किसकी वजह से आई है? एट्रिया के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। और कॉन्ट्रैक्शन कब हुआ होगा? जब एट्रिया का डीपोलराइजेशन हुआ होगा, ठीक है। स्मॉल वेव है बेटा, और कैसी है? अपवर्ड, ऊपर की तरफ है ना, स्मॉल अपवर्ड वेव। और क्यों आई? Due to depolarization, depolarization of atria. और जब डीपोलराइजेशन हुआ तो क्या इनिशिएट होगा? Contraction, which initiate, which initiates contraction of atria, ठीक है। यानी कि जो अपन की पी वेव आई जो छोटी थी और ऊपर की तरफ आई, उसको वो क्यों आई?
डीपोलराइजेशन की वजह से, और किसके? एट्रिया के, जिन्होंने क्या करा है? कॉन्ट्रैक्ट करा है। अब बेटा दूसरा क्या है? दूसरा है बेटा QRS complex, QRS complex जिसमें एक क्यू वेव है, क्यू वेव है। ये कैसी है बेटा? स्मॉल है, वेरी स्मॉल, लेकिन डाउनवर्ड, ठीक है, स्मॉल डाउनवर्ड, ठीक है। फिर आर, आर वेव कैसी है? लॉन्ग है, और कैसी है? अपवर्ड, लॉन्ग एंड अपवर्ड। और एस वेव कैसी है बेटा? ये भी बहुत छोटी है और नीचे की तरफ जा रही है, स्मॉल डाउनवर्ड, डाउनवर्ड। इतना समझ में लगा? तो जो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स या जो, जो आर वेव आई, ये किसकी वजह से आई? ये आई बेटा due to depolarization of ventricles, due to depolarization of ventricles. और जब वेंट्रिकल्स का डीपोलराइजेशन हुआ तो क्या इनिशिएट होगा? उनका कॉन्ट्रैक्शन इनिशिएट होगा, initiate the contraction of, contraction of ventricles. समझ पा रहे हो इतना? तो ये बात किसकी हुई? क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स की। अब नेक्स्ट बात करते हैं टी वेव की। टी वेव, अब टी वेव क्यों मिली है बेटा? क्योंकि इस टाइम वेंट्रिकल्स रिलैक्स हो रहे हैं, ठीक है। ये है बेटा स्मॉल है, ऊपर की तरफ है, यानी कि अपवर्ड है, और due to repolarization of ventricles, due to repolarization of ventricles, of ventricles. और जब बेटा रिपोलराइजेशन हुआ तो क्या इनिशिएट होगा? Initiate relaxation of ventricles, relaxation of ventricles.
लगा समझ में सबको ईसीजी? ठीक है, तो जब अपन डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने दोनों रिस्ट पर और लेफ्ट वाले लेग पर मशीन लगा दी और बैठ गए देखने कि कैसे कैसे हमारे जो heart है उसके अंदर इलेक्ट्रिकल चेंजेस हो रहे हैं। अगर ये सारी वेव सही सलामत है मतलब कि तुम सही सलामत हो, वरना कुछ ना कुछ दिक्कत होने वाली है। ठीक है, तो अब अपन यहाँ पर एक नोट लिखेंगे और उसमें लिखेंगे कि by the counting of number of QRS complex one can, यहाँ पर लिखेंगे note by counting QRS complex, QRS complex one यानी कि कोई person can know about the heart beats, the heart beats per minute, यानी कि एक मिनट में अगर वो देखे कि कितनी बार QRS complex आया तो वो जान सकता है कि तुम्हारा दिल कितनी बार धड़क रहा है। बच्चों समझ पा रहे हो? ये क्या था? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम या फिर ईसीजी। ठीक है, यहाँ पर वेव से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। छोटा है, बड़ा है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, कॉम्प्लेक्स क्या है, कॉम्प्लेक्स में कौन कौन सी वेव्स हैं, और तरीके तरीके से घुमा करके तुमसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, अब अपन चलते हैं डबल सर्कुलेशन पर। क्या है डबल सर्कुलेशन? काफ़ी बार पढ़ चुके हैं हम लोग इस चीज़ को। ठीक है, फिर से एक बार इसको रिवाइज करते हुए और ह्यूमंस के केस में इसको डिस्कस करते हुए हम, ठीक है, तो यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ बात हो रही है फोर चैम्बर heart की। ये हो गया heart, ठीक है, और ह्यूमन सांस कैसे लेता है बेटा? लंग्स की हेल्प से। किसकी हेल्प से? लंग्स की हेल्प से। क्या लेगा बेटा? ऑक्सीजन लेगा और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ेगा। नीचे ऑक्सीजन की ज़रूरत किसको? तो बेटा हमारे बॉडी ऑर्गन्स को। किसकी ज़रूरत? ऑक्सीजन की ज़रूरत। ठीक है, अब अपन लंग से ऑक्सीजन लेके चले और किसको दे दिए? यहाँ दे दिए वेंट्रिकल को। यहाँ से ये blood इधर गया और यहाँ से बॉडी में गया। कहाँ गया? बॉडी में। ये क्या है? लेफ्ट एट्रियम है और लेफ्ट वेंट्रिकल है। ठीक है, ये हुआ ऑक्सीजन का केस।
अब यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड ले ली और यहाँ पहुँचे, ठीक है, कहाँ पहुँचे, यहाँ पहुँचे, वापस यहाँ से इधर और वेंट्रिकल से वापस लंग्स में, ठीक है, वेंट्रिकल से वापस लंग्स में। तो यहाँ पर ये जो blood है बेटा ये सी ओ टू रिच है, ये भी सी ओ टू रिच है, जबकि इधर जो blood है बेटा ये ओ टू रिच है और ये भी ओ टू रिच है। तो देखो एक सर्कुलेशन heart और लंग्स के बीच, दूसरा सर्कुलेशन heart और बॉडी के बीच। तो ये वाला जो सर्कुलेशन है लंग्स और heart के बीच सर्कुलेशन, इसको कह देंगे पल्मोनरी सर्कुलेशन, ठीक है, दिस इज पल्मोनरी हो गया। और ये जो heart और बॉडी के बीच में है इसको कह देंगे सिस्टमिक सर्कुलेशन, सिस्टमिक सर्कुलेशन, ठीक है। ये किसकी बात हो गई? अब एक सर्कुलेशन ये, एक सर्कुलेशन ये, तो बेटा वन प्लस वन कितने हो गए, दो, और कह दिया डबल सर्कुलेशन, ठीक है। बहुत ही आसान है ये टॉपिक, समझ पा रहे हो। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। ये है पोर्टल सिस्टम। पोर्टल मतलब कनेक्शन, कई सारे ऑर्गन्स के बीच में कनेक्शन, ठीक है। पोर्टल सिस्टम क्या होता है बॉडी में? तो देखो बेटा, हम जनरली क्या पढ़ते हैं कि हमारी बॉडी से blood कलेक्ट करके वेन्स की हेल्प से कहाँ पहुँचाया जाता है, heart में, जिससे कि heart उसे लंग में पंप करे और वापस ऑक्सीजन लेकर के आओ, वापस न्यूट्रिएंट्स लेकर के आओ आर्टरीज की हेल्प से, समझ पा रहे हो। लेकिन कुछ बॉडी के ऑर्गन्स ऐसे हैं बेटा जहाँ से blood को कलेक्ट करके डायरेक्ट heart को नहीं दिया जाता है, वहाँ से वेन्स कलेक्ट करके सबसे पहले किसी दूसरे ऑर्गन में पहुँचेंगी और तब जाएंगी कहाँ, heart में, समझ पा रहे हो। तो पोर्टल सिस्टम क्या है? जब blood कलेक्ट होकर के डायरेक्ट heart में ना जाए, ठीक है। व्हेन, तो यहाँ पर अपना सबसे पहला पॉइंट, पहला पॉइंट क्या लिखेंगे बेटा, जब blood from any organ, any organ, blood किसी ऑर्गन में था, कलेक्टेड बाय वेन्स, ठीक है, collected by veins is not directly, directly Given to heart, given to heart. अब भैया ब्लड हार्ट में नहीं गया तो कहाँ गया? तो बिफोर गोइंग इनटू हार्ट, यानी कि before delivering to heart, the blood collected is given to any other organ. ठीक है, before delivering, delivering to heart, blood is given to any other organ. ठीक है, एनी अदर ऑर्गन। तो क्या कह देंगे? पोर्टल सिस्टम। पोर्टल मतलब कनेक्शन, जैसे कि अभी वेन्स कलेक्ट करके कहाँ ले जाती? हार्ट में, लेकिन पोर्टल सिस्टम ने क्या किया, वो दो ऑर्गन्स के बीच में कनेक्शन बना दिया। समझ पा रहे हो इतना? तो देखो यहाँ पर ध्यान दो, अब ये पोर्टल सिस्टम बेटा तीन टाइप के होते हैं, तीन टाइप के, पहला, दूसरा और तीसरा। ठीक है, एक है रीनल पोर्टल सिस्टम, एक है रीनल पोर्टल सिस्टम, दूसरा है बेटा hepatic portal system, hepatic portal system, और तीसरा है hypothalamic hypophyseal portal system, portal system. समझ पा रहे हो? तो अब ज़रा यहाँ पे ध्यान दो, जैसे कि हम लोगों ने बात की कि ब्लड डायरेक्टली कलेक्ट होकर हार्ट नहीं जाएगा, तो जो बॉडी के बेटा पोस्टीरियर पार्ट्स होते हैं, पोस्टीरियर पार्ट्स होते हैं बॉडी के, ठीक है, वहाँ से ब्लड कहाँ जाना चाहिए था नियम के अनुसार? हार्ट, लेकिन उससे पहले ये किडनी जाता है। कहाँ जाता है? किडनी जाता है, और फिर किडनी से जाता है बेटा हार्ट में। ठीक है, किडनी से जाता है हार्ट्स में। ठीक है, हार्ट में नॉर्मली क्या होता? नॉर्मली पोस्टीरियर से कहाँ जाता? सीधे हार्ट में। लेकिन जब रीनल पोर्टल सिस्टम आया, यानी कि लिंक करेगा किसको? किडनी को, तो ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा। कहाँ जाएगा? पहले किडनी में और देन हार्ट में। समझ पा रहे हो? तो ये हुआ रीनल पोर्टल सिस्टम। लेकिन जो रीनल पोर्टल सिस्टम है ये होता है अब्सेंट इन ह्यूमन, ह्यूमन में नहीं है। जब अपन फ्रॉग पढ़ रहे थे तो पढ़ा था ना रीनल पोर्टल सिस्टम को, फ्रॉग के केस में या दूसरे अदर एनिमल्स के केस में रीनल पोर्टल सिस्टम प्रेजेंट होता है। अब आते हैं हिपैटिक पोर्टल सिस्टम। नाम आ रहा है बेटा हिपैटिक, क्या नाम आ रहा है? हिपैटिक, यानी कि कनेक्शन किसका होगा? लीवर का होगा। तो यहाँ बेटा इंटेस्टाइन है, अपन की इंटेस्टाइन है, ठीक है। नॉर्मली ब्लड यहाँ से हार्ट में जाना चाहिए था, बट बीच में लीवर आ जाता है बेटा। क्या आ जाता है? लीवर। तो सबसे पहले ब्लड कहाँ गया? लीवर, और लीवर के बाद में जाएगा हार्ट में, ठीक है, लीवर से हार्ट में। ये हो गया हिपैटिक पोर्टल सिस्टम, ठीक है। अब आते हैं हाइपोथैलेमिक हाइपोफाइजियल। हाइपोथैलेमिक बेटा मतलब हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस कहाँ ब्लड जाएगा? हाइपोफाइजियल मतलब एंटीरियर पिट्यूटरी जा रहा है, एंटीरियर पिट्यूटरी जा रहा है और देन जा रहा है हार्ट में, ठीक है। यहाँ पर कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं, कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं, बस दिमाग लगाओ कि जो पोर्टल सिस्टम अपन ने पढ़ा, मतलब ब्लड किसी ऑर्गन से डायरेक्ट हार्ट में नहीं जाएगा, बीच में कोई दूसरा ऑर्गन अपनी प्रेजेंस को यहाँ पर शो कर रहा है। यानी कि पहले होकर के हमें लीवर से पहुँचना है तो हेपेटिक पोर्टल सिस्टम, पहले होकर के एंटीरियर पिट्यूटरी से पहुँचना है तो हाइपोथैलेमिक हाइपोफाइजियल पोर्टल सिस्टम बोल दिया। समझ पा रहे हो पोर्टल सिस्टम को? ये इंपॉर्टेंट है और काफ़ी टाइम पूछा भी जाता है इन ऑर्गन्स के नाम से कनेक्ट करके, ठीक है। एक पोर्टल सिस्टम दे देंगे और पूछेंगे कि बताओ क्या ब्लड इंटेस्टाइन से लीवर जाता है पहले, फिर हार्ट जाता है, या फिर लीवर से इंटेस्टाइन जाता है और फिर इंटेस्टाइन से हार्ट जाता है। कई सारे क्वेश्चन ऐसे ही घुमा फिरा के क्या करेंगे, पूछ लेंगे तुमसे और तुम कहोगे कि हमें नहीं पता। तो ये चीज़ें ध्यान रखो, समझ पा रहे हो। अब हम शिफ्ट करेंगे डिसऑर्डर्स पे, यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम में होने वाले डिसऑर्डर्स कौन-कौन से होते हैं और किस डिसऑर्डर में क्या-क्या सिम्टम आएंगे और क्या उसका रूट कॉज है, ठीक है, रूट कॉज क्या है। तो सबसे पहला और सबसे फेमस, ठीक है, जो तुम अक्सर बोलते भी रहते हो, इवन वो नहीं होता है। दोस्त से झगड़ा हो गया, भैया मेरा बीपी बहुत हाई हो रहा है, शांत हो जा, शांत हो जा, जबकि बीपी हाई नहीं हो तब भी कहेंगे उसको धमकाने के लिए कि देखो बीपी बहुत बढ़ गया है, अभी तुझको पीट दूंगा, ठीक है। तो देखो बेटा, Blood vessel है। अपन ने पढ़ा बीपी क्या है, जो ब्लड प्रेशर लगा रहा है इसकी वॉल पर, ठीक है, प्रेशर लगा रहा है इसकी वॉल पर। और हमने क्या पढ़ा कि बेटा ये कितना होता है, एक सौ बीस बाई एट्टी, वन ट्वेंटी बाई एट्टी, ठीक है। वन ट्वेंटी क्या है, सिस्टोलिक, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होंगे। एट्टी क्या है, डायस्टोलिक, जब वेंट्रिकल रिलैक्स होगा, ठीक है। लेकिन बेटा जब यही बीपी कितना हो जाए, मोर देन 140 बाई 90, यानी कि सिस्टोलिक 140 से ऊपर और डायस्टोलिक 90 से ऊपर पहुंच जाए तो क्या कह देंगे, हाई ब्लड प्रेशर। और ये क्या कर सकता है, तुम्हारी blood vessels को डैमेज कर सकता है, ठीक है, डैमेज कर सकता है। इज हार्मफुल, इज हार्मफुल, ठीक है। दूसरा क्या है, एथेरोस्क्लेरोसिस या फिर कोरोनरी आर्टरी डिजीज, ठीक है। कोरोनरी आर्टरी क्या है बेटा, कोरोनरी आर्टरी वो है जो heart की मसल्स को ब्लड सप्लाई करेगी। क्या करेगी, heart की मसल को ब्लड सप्लाई करेगी। अब बेटा heart क्या है, पूरे बॉडी को ब्लड दे रहा है। अब क्या उसे खुद खून की ज़रूरत नहीं है, खुद न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत नहीं है, उसको भी है। तो कोरोनरी आर्टरी क्या है, जो heart की मसल्स को ब्लड सप्लाई करेगी, ठीक है। अब ये थी कोरोनरी आर्टरी, ठीक है। आराम से खुश था heart कि अपन को ब्लड मिल रहा है, लेकिन फिर क्या हुआ, यहाँ पर डिपॉजिट होना शुरू हो गया फैट। क्या डिपॉजिट होना शुरू हो गया, फैट, और मेनली कोलेस्टेरॉल। क्या, कोलेस्टेरॉल, ठीक है। तो अब देखो बेटा, इतनी सी जगह थी जो भर भर के ब्लड तुम दे रहे थे अपने दिल को, उसके लिए जगह कम हो गई बच्चों। अब यहाँ पर से थोड़ा ही ब्लड जा पाएगा, समझ पा रहे हो। तो अब जितना ब्लड heart को मिलना चाहिए था, क्या उतना मिल पा रहा है, नहीं मिल पा रहा है। क्या अब heart प्रॉपर फंक्शन कर पाएगा, नहीं कर पाएगा बच्चों, ठीक है। तो जब कोई फैट या फिर कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट हो जाता है कोरोनरी आर्टरी में, तो क्या कहते हैं, कोरोनरी आर्टरी डिजीज, या फिर साइंटिफिक स्मार्ट लैंग्वेज में एथेरोस्क्लेरोसिस। आया समझ में, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले अपन इसकी फुल फॉर्म लिखेंगे, कोरोनरी आर्टरी डिजीज, Coronary artery disease क्या होता है इसमें? Deposit of fat molecules like cholesterol in coronary artery, ठीक है, deposit of fat cholesterol in coronary artery. और ये क्या कॉज करेगा? कॉज ब्लॉकेज, कॉज ब्लॉकेज, ठीक है। ये किसके बारे में बात हुई? सी ए डी के बारे में। अब एंजाइना पेक्टोरिस, ठीक है, एंजाइना पेक्टोरिस, जब blood vessels क्या हो जाएं, सफिशिएंट अमाउंट में heart में blood को ना ले जा पाएँ, और जब blood नहीं सफिशिएंट अमाउंट में जाएगा तो क्या होगा? ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। कहाँ पर? heart की मसल्स के पास, ठीक है। तो insufficient blood supply, insufficient blood supply या फिर insufficient oxygen, insufficient oxygen to heart muscles, heart muscles, ठीक है, क्या कह देंगे? एंजिना पेक्टोरिस। और यहाँ पर क्या होता है बेटा? Acute chest pain, acute chest pain होता है। थोड़ी देर के लिए ऐसा लगता है बहुत तेज दर्द उठाओ, माय गॉड, और फिर धीरे धीरे जैसे ही वहाँ पर ब्लड सप्लाई सफिशिएंट हुई, सफिशिएंट अमाउंट में ऑक्सीजन वहाँ पहुँची, तो वो दर्द धीरे धीरे बंद हो जाता है। समझ पा रहे हो? अब आता है हमारा अगला पॉइंट, कोरोनरी थ्रोम्बोसिस। और थ्रोम्बोसिस से क्या पता चल रहा है? थ्रोम्बोसाइट्स यानी कि प्लेटलेट्स किस में पार्टिसिपेट करेंगी? ब्लड क्लॉटिंग में। और नाम क्या आ गया? कोरोनरी। कोरोनरी आर्टरी की बात हो रही है, ठीक है। जैसे कि अभी अपन ने देखा कि फैट डिपॉजिट हो रहा है, अब यहाँ पर फैट डिपॉजिट नहीं होगा बच्चों, थ्रोम्बोसिस मतलब ब्लड क्लॉट बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ब्लड क्लॉट, खून का थक्का बन जाएगा। तो ये भी जस्ट लाइक फैट डिपॉजिट किसको अफेक्ट करेगा? ब्लड सप्लाई को, और heart में सफिशिएंट ब्लड सप्लाई नहीं हो पाएगी बच्चों। समझ पा रहे हो? तो यहाँ पर क्या है, Formation of, formation of blood clot, blood clot. और किसमें बेटा? कोरोनरी आर्टरी में, कोरोनरी आर्टरी में, ठीक है। अब एक दूसरा टर्म आया कार्डियोमेगैली। कार्डियोमेगैली, कार्डियो मतलब heart और मिगैली मतलब बड़ा हो जाए। एक्चुअल साइज था एक फिस्ट की, फिस्ट के जितना, क्लोज फिस्ट के जितना होता है ना heart, और इससे साइज heart का बड़ा हो गया बेटा, तो क्या कह दिया? कार्डियोमेगैली कह दिया। क्या कह दिया? Cardiomegaly. Enlargement, enlargement of heart, of heart from its regular size, यानी कि रेगुलर साइज जो है बेटा उससे ज़्यादा क्या हो गया, heart का साइज हो गया, तो अपन ने कह दिया कार्डियोमेगैली, ठीक है। फिर आया डेक्स्ट्रोकार्डिया, फिर क्या आया? डेक्स्ट्रोकार्डिया, ठीक है। जब हमने heart पढ़ा तो हमने क्या कहा कि ये मीडियास्टिनम में है, कार्डियक नॉच में है और लेफ्ट साइड के लंग की तरफ क्या है, झुका हुआ, यानी कि लेफ्ट साइड की तरफ प्रेजेंट है। समझ पा रहे हो? जब यही heart बेटा डिस्प्लेस होकर के राइट साइड की तरफ आ जाए, समझ पा रहे हो? Heart ने क्या किया, उसने कहा अपन यहाँ नहीं रहेंगे, मज़ा नहीं आ रहा, किधर आ जाएंगे? राइट साइड में, ठीक है। तो क्या बोल दिया? डेक्स्ट्रोकार्डिया, ठीक है। Displacement, displacement of heart, heart बेटा डिस्प्लेस हो गया from left to right side, from left to right side, समझ पा रहे हो? अब बेटा तीन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स, तीन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स, और number one important, number two important and number three important, और इन तीनों के आगे तुम सभी लोग मार्क करोगे इंपॉर्टेंट, ठीक है। और इन तीनों में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन भी होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन भी होता है। तो बात करेंगे पहले heart फेलियर की, ठीक है। अब यहाँ पर अपन एग्जाम्पल लेंगे, ठीक है।
तुमको बेटा कोई काम दिया गया, सपोज अभी किसी बच्चे का क्या है एम कि हमें एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है। क्या करना है? एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है। अगर वो अपना वो काम जो कि उसे दिया गया था एग्ज़ाम क्वालिफाई करने का, अगर सही से नहीं कर पाया तो क्या कहेगा? ओ my God, I am failure, I am failure, मैं अपना ही काम सही से नहीं कर पाया, I am a failure. ठीक है, तो यहाँ पर heart को बेटा क्या काम दिया गया कि तेरा सिर्फ एक काम है कि तुम पूरी बॉडी में ब्लड सप्लाई करोगे बाय द पंपिंग। समझ पा रहे हो? लेकिन बिल्कुल जस्ट लाइक एग्ज़ाम क्वालिफाई करने की तरह अगर heart अपना काम ढंग से ना करे, यानी ब्लड को पंप ढंग से ना करे, तो heart भी क्या बोलेगा? ओ my God, I am failure. ठीक है, यानी कि क्या होगा? Heart can not pump the blood. ठीक है, यानी कि अपना काम सही से नहीं कर पा रहा है। समझ पा रहे हो? यानी कि प्रॉब्लम कहाँ है? Heart के ब्लड पंपिंग में। जितना अमाउंट ऑफ ब्लड उसको पंप करना चाहिए था उतना नहीं कर रहा है। एक ही काम दिया गया था वो भी नहीं कर रहा है, तो क्या कह दिया? यू आर फेलियर। ठीक है, unable to pump blood in sufficient amount, यानी कि बेटा जो इनका काम था उसी में हो गए फेल, तो क्या कह दिया कि तुम हो फेल्योर। ठीक है, सिर्फ एक लाइन में तुमको याद रखना है, इसके अलावा चार पांच लाइन का पैराग्राफ पढ़ोगे तो पक्का कंफ्यूज होगे। अब दूसरी चीज with the another good example, heart attack. क्या बोला? Heart attack. बेटा एक व्यक्ति था, ठीक है, वो तुम्हारे पास आया और तुम सब दोस्तों ने मिल करके उस पर अटैक कर दिया। क्या कर दिया? उस पर अटैक कर दिया। तो क्या होगा? बेचारे का शरीर और उसके ऑर्गन्स डैमेज हो जाएंगे ना बच्चों। क्या होगा? डैमेज हो जाएंगे, उसको बहुत सारी चोट लगेगी ना बच्चों। ठीक है, तो जब heart अटैक यानी कि जो heart की मसल्स हैं उन पर अटैक हो गया बच्चों, उसकी मसल्स कैसी हो गई? उनको बहुत सारी चोट लगी बच्चों, और वो कैसी हो गई? डैमेज हो गई। समझ पा रहे हो? तो heart अटैक कौन सी पोजीशन है? जब heart की मसल्स डैमेज हो गई हैं। क्या हो गई हैं? डैमेज हो गई हैं। समझ पा रहे हो? तो heart अटैक क्या है? When, when the muscles of heart are damaged, बेचारियों पर बेटा क्या हो गया, अटैक हो गया और उन्हें लग गई चोट, तो क्या कह दिया, heart अटैक, यानी कि मसल्स आर डैमेज्ड। अब तीसरा और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हमारा term cardiac arrest, cardiac arrest, ठीक है। याद सोचो, अगर तुम्हें या फिर तुमने किसी दूसरे इंसान को एक जगह अरेस्ट कर दिया बेटा, क्या कर दिया, अरेस्ट कर दिया, यानी कि उसके हाथ पैर सब ऐसे करके क्या करे, चारों तरफ से बांध दिए, ठीक है, तो क्या होगा, क्या वो अब कोई भी काम कर पाएगा? क्या कोई भी काम कर पाएगा? तो नहीं कर पाएगा, ठीक है। उसको अरेस्ट कर लिया गया है, बिल्कुल हाथों में हथकड़ी और पैरों में बेड़ियाँ डाल के बांध दिया, अरेस्ट हो गया, अब कोई काम नहीं कर पाएगा। यानी कि जब कार्डियक अरेस्ट होता है, जब heart को अरेस्ट कर लिया गया, तो बताओ क्या अब ये दुक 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 कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। यानी कि जब heart की बीटिंग, जो लब डब हमने आवाज़ सुनी, और कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, ये सारे बंद हो जाएं, व्हेन heart स्टॉप्स बीटिंग, क्या कह देंगे, कार्डियक अरेस्ट कह देंगे। समझ पा रहे हो? देखो, heart फेलियर, वो अपना काम ढंग से नहीं कर रहा, फेलियर है। अटैक, उस पर अटैक हो गया बेटा, डैमेज हो गया, चोटें लग गई, लेकिन यहाँ अरेस्ट ही हो गया, अब तो बीटिंग ही स्टॉप कर दी बेटा। समझ पा रहे हो? तो कौन सा सबसे ज़्यादा खतरनाक है? कार्डियक अरेस्ट सबसे ज़्यादा खतरनाक है। समझ पा रहे हो? क्योंकि heart ने जब बीटिंग ही स्टॉप कर दी बेटा, तो वो बिल्कुल भी पंप नहीं कर पाएगा, जबकि यहाँ पर पंप हो रहा है लेकिन इनसफिशियंट अमाउंट में। समझ पा रहे हो? तो कार्डियक अरेस्ट क्या है बेटा? When the heart stops beating, यानी कि यहाँ पर खेल खत्म होने वाला है बेटा। किसका? जिसका कार्डियक अरेस्ट हो गया है। समझ पा रहे हो? लेकिन कुछ टेक्निक्स होती हैं जैसे कि सीपीआर, तो अगर किसी वजह से heart अरेस्ट हुआ है तो वहाँ पर क्या होगा, उसको वापस से उसकी बीटिंग स्टार्ट कराई जा सकती है, लेकिन इन सम केसेस। समझ पा रहे हो? सभी केसेस में नहीं। इतना समझ में आया बेटा? ठीक है, तो हमने पढ़े disorders of the circulatory system, और इन्हीं डिसऑर्डर्स को डिस्कस करने के साथ साथ हम अपने, हमने अपना चैप्टर सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट सेशन में हम आपके साथ कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और उसके बाद अपना नया चैप्टर शुरू करेंगे। तब तक स्टडी को कंटिन्यू रखिए। Thank you.